Hello friends, Khushi all in one में आपका फिर से स्वागत है। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि हम आपके लिए जब भी लाते हैं न्यू वीडियो लाते हैं आप सभी के साथ, तो आज हम लेकर आए हैं क्रीमी माइक्रोनी की रेसिपी। और इसे मैंने किस तरह से बनाया है ये तो आपको मेरा पूरा वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं और आप सभी के साथ इस रेसिपी को शेयर करते हैं। रेसिपी बनाते समय हमें कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि कभी भी खाना बनाते टाइम जल्दबाजी ना करें और बहुत ही ध्यान से खाना बनाएं। मसालों का विशेष ध्यान रखें, कितनी क्वांटिटी में कितना सामान चाहिए उस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। तो देखिए ये मैंने प्याज को कट किया है रफली और दो शिमला मिर्च को रफली कट कर लिया है। इधर ये टमाटर को कट किया है। ये वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून काली मिर्च जिसको मैंने दरदरा कर लिया। इधर ये ऑर्गेनो पाउडर लिया है जिसमें हल्का सा रेड चिली फ्लेक्स को मिला लिया। इधर ये रेड चिली फ्लेक्स हैं, ये घर का मक्खन लिया है और ये टू टीस्पून मैदा लिया है, कुछ मटर के दाने हैं और कुछ स्वीट कॉर्न। तो देखिए फ्रेंड्स, इधर मैंने ये माइक्रोनी को उबाल के पहले ही रख लिया था ताकि ठंडा होने पर वो एकदम से बिखर जाए और बिखरा बिखरा क्रीमी माइक्रोनी बहुत ही अच्छा होता है। तो इसे उबालने के लिए मैंने क्या ट्रिक अपनाई थी वो मैं आपको पहले ही बता देती हूँ। पहले दो गिलास पानी को बॉईल किया था और उसमें फिर नमक डाल के और घी डाल के बॉईल होने के लिए रख दिया था। तब माइक्रोनी हमारी बॉईल हो गई थी तो उसके पानी को अलग रख दिया था निकाल के और माइक्रोनी को ठंडा होने के लिए अलग रख दिया। अब हमारा पूरी तरह से माइक्रोनी ठंडा हो गया और एकदम बिखर बिखर के बिखरा बिखरा तैयार हो गया। इधर मैंने गैस पर अपनी कढ़ाई रख दी है और उसमें मैंने टू टीस्पून ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हुआ है तो हमने इसमें ये प्याज ऐड कर दी है। आप देख रहे होंगे प्याज को मैं हल्का सा मामूली सा ब्राउन ही करूँगी बस, और ज़्यादा गलाना नहीं है प्याज को, क्योंकि माइक्रोनी में हमेशा प्याज ज़्यादा गली अच्छी नहीं लगती है। और क्योंकि रेसिपी बनाते समय टाइम और मसालों का ही मेल होता है जो रेसिपी को बहुत अच्छा बनाता है। तो अब आप देख रहे होंगे हमारी प्याज है जो हल्का हल्का ब्राउन हो गई है और ज़्यादा खड़ी ही प्याज को रखना है, ज़्यादा गलाना नहीं है। अच्छी तरह से चला लिया है प्याज को। अब हम इसमें ये शिमला मिर्च ऐड कर रहे हैं। तो मैंने सारी शिमला मिर्च को इसमें डाल दिया है, आप देख रहे होंगे।
अब इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। दोस्तों, खाना बनाते समय हमें बहुत सी चीज़ों को, बहुत सी टिप्स और ट्रिप्स सभी को ध्यान में रखना होता है, तभी हमारा रेसिपी बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बन के तैयार होती है। इधर हमने अब इसमें ये नमक ऐड कर दिया है। आप नमक अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं और मैंने अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड किया है और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। नमक से क्या होता है कि मतलब जो हमारी सब्ज़ी है वो जल्दी गल जाती है और ज़्यादा समय भी नहीं लगता है, इसलिए हमें पहले नमक को ऐड करना चाहिए। और इधर हमने ये मटर के दाने भी ऐड कर दिए हैं, आप देख रहे होंगे। साथ ही हमने मटर डाल दी है और इन चीज़ों को भी हम अच्छे से मिला लेते हैं। माइक्रोनी के लिए आप चाहें तो और भी कोई सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास जो भी अवेलेबल सब्ज़ी घर में थी तो मैं उसी के साथ ये माइक्रोनी बना रही हूँ। आप चाहें तो कोई और भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हो दोस्तों। अब अब मैंने इसमें ये स्वीट कॉर्न ऐड कर दिए हैं, आप देख रहे होंगे। अब इनको भी हम फिर से एक बार और साथ में हमने टमाटर को ऐड कर दिया है। दोस्तों, टमाटर को हम चाहते तो पहले भी ले सकते थे, क्योंकि अगर अगर हमको ग्रेवी बनानी होती है तो उसके लिए टमाटर को पहले मतलब डालना होता है, जिससे कि ग्रेवी हमारी अच्छे से बन जाए। लेकिन मुझे ये टमाटर थोड़े मतलब खड़े ही रखने हैं माइक्रोनी के लिए। तब तक के लिए हमारी वो सब्ज़ी पक रही है, तब हम इसके लिए क्रीम बना के तैयार कर लेते हैं वाइट सॉस। तो वाइट सॉस के लिए मैंने ये क्या किया है, पहले मक्खन को डाला और उसमें ये मैदा को भून लिया है, ब्राउन कर लिया है। और इसमें हमने ये साथ ही मैदा में कच्चा दूध जो लिया था उसको ऐड कर दिया है। और इधर हमारी देखिए सब्जी भी तैयार है और उधर हमने ये वाइट सॉस को बना के रेडी कर लिया है। तो अब हम इस सब्जी को क्या करते हैं, अपनी वाइट सॉस में डाल देते हैं क्रीम में, जो हमने बना के तैयार की थी। वाइट सॉस बनाना बहुत ही इजी तरीका है। पहले मक्खन को लीजिए, फिर उसमें मैदा को भूनिए और जैसे ही मैदा भून के तैयार हो जाती तो उसमें फिर ये दूध ऐड करते जाइए और उसको चलाते रहें ताकि उसमें लम्स ना पड़े। तो इसी तरह से मैंने ये वाइट सॉस पास्ता बना के रेडी की थी। और अब मैं इसमें ये अपनी माइक्रोनी और सब्जियाँ सभी को मिला दिया है डाल के। अब इन्हें हम अच्छी तरह से मिला देते हैं। आप देख रहे होंगे कितना क्रीमी माइक्रोनी बन के रेडी हुआ है। देखने में भी काफ़ी प्यारा कलर लग रहा है और काफ़ी स्वादिष्ट भी है। आप ज़रूर ट्राई करें मेरी इस रेसिपी को और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ कि आपको मेरी ये माइक क्रीमी माइक्रोनी कैसी लगी।
और आपकी नेक्स्ट वीडियो की क्या डिमांड होगी दोस्तों, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें मेरी वीडियो को और हमें बताएँ कि आपको हमारी हमेशा रेसिपी कैसी लगती है। इधर हमने आप देख रहे होंगे अब ऊपर से ये ऑर्गेनो ऐड कर दिया है, इधर ये चिली फ्लेक्स ऐड कर दिए हैं। अब इन सभी चीज़ों को मिला देते हैं अच्छी तरह से। देखिए white sauce creamy macaroni ready है। अब हम इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। आपको कलर से ही पता लग रहा होगा कि मैंने इसको कितनी इजी तरीके से बनाया है और ये कितनी स्वादिष्ट बनी है। ये तो आप अपने किचन में तब शामिल करेंगे तो फिर मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कि वाह, आपकी तो रेसिपी हमेशा बहुत अच्छी होती है और बहुत ही इजी तरीके के साथ मैं आपके साथ ये शेयर करती हूँ। तो तब तक के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Take care, bye bye.